हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 से संबंधित जिलेवार सेफगुणांक आप लोगों को तो मिल ही रहा है। उसी क्रम में आप लोगों की सबसे ज़्यादा डिमांड लगातार आ रही थी, सर Home district का गुणांक कितना हो सकता है, Home district का गृह जिला कितने पर मिलेगा, किस कैटेगरी को कितने पर गृह जिला मिलेगा। तो ये सबसे बड़ा प्रश्न सबके मन में रहता है। हाँ, तो इम्पोर्टेंट बात ये है कि मैंने बोला था मैं दो वीडियोस लेकर आऊँगा, एक आएगा पूरे पचहत्तर ज़िलों में कहीं भी तैनाती जिनके मन में है उनके लिए, तो वो इस वीडियो के बाद आएगा संभवतः आने वाले समय में। अभी लगातार तो इसी पर लगातार कितने दिनों से काम चल रहा था और आज आज जाकर फाइनली पूरा कंप्लीट हुआ है। इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी चीज़ें दिखेंगी। और आज हम लोग इसमें बातचीत करेंगे Home district का सेफगुणांक प्रत्येक कैटेगरी के लिए, चाहे आप जनरल के हों, ओबीसी के हों, एससी के हों, एसटी के हों, फ्रीडम फाइटर हों, पीएचओ हों या एक्स सर्विसमैन हों। और कुछ अपना एक्सपीरियंस भी बताऊंगा जो मुझे प्राप्त हुए हैं पिछली भर्तियों के कंपैरिजन में, लोगों का जो सिलेक्शन प्रोसेस हुआ है, सीटों पर कितनी ज़्यादा डिपेंडेंसी इस पर बात भी डिपेंड करती है, वो भी आपको बताऊंगा। तो प्रत्येक कैटेगरी के लिए सबसे सही और सबसे सटीक विश्लेषण है। पहली बार जो सच्चाई है वो आपके समक्ष मैं प्रदर्शित करने की कोशिश कर रहा हूँ। एग्जैक्ट चीज़ें बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है ना। आ, फिर अपने आप कंपेयर कर आप सक, आ, कर सकते हैं। और पुनः बोल दूँ कि ये आ, पूरी एनालिसिस का जो क्रम है, मैं 12 जनवरी सन 2019 से लगातार आप लोगों के लिए सेफगुणांक, सबसे पहला मेरा सेफगुणांक इसी पर आया था जिस पे लगभग डेढ़ लाख लोगों ने इसको देखा था। और उसके बाद जो कमेंट्स की एनालिसिस है, Home district पर कभी वीडियो नहीं बना था, ये आपके क्रम लगातार तब से आ रहे थे। और फिर इसके बाद मैंने होम आप लोगों के लिए मंडल वाइज वीडियो अपलोड किए थे और अब आपके ज़िले वाइज वीडियोज़ आ रहे हैं जो काफ़ी सराहनीय रहे हैं, आप लोगों के द्वारा प्यार बहुत मिल रहा है। और इसमें अंत में मैं बताऊंगा कि जिला वरीयता क्रम ट्रिक क्या है, किस हिसाब से आप इसको दे सकते हैं और अपना मनचाहा जिला आप प्राप्त करने की क्रम में सबसे आगे, होड़ में सबसे आगे हो सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस वीडियो को सबसे ज़्यादा आपकी डिमांड पर आया गया है, काफ़ी दिनों के बाद मेहनत के बाद ये आया है, तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आपकी डिमांड पर ही आते हैं और अपने व्यक्तिगत प्रश्न पूछिएगा, कहीं भी आपको उत्तर नहीं मिलता तो यहाँ पर Rai Educational चैनल आपको एक जिम्मेदार चैनल की तरह आंसर ज़रूर देगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सभी चीज़ों पर चर्चा प्रारंभ करते हैं। तो जैसा मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में बताया था कि उनहत्तर हज़ार भर्ती में स्पेशल में जो हम लोग ने चर्चा की थी, तो जैसा आप सभी को पता है, ये सारी वीडियोस सरकार के तय मानक पर ही आते हैं। तय मानक यानी कि नब्बे सत्तानवे, यानी कि साठ और पैंसठ प्रतिशत मानक अंक अगर आपका है तो ये सारी चीज़ें, सारे वीडियोस इस चैनल के मैक्सिमम इसी अप्रोच में रहते हैं। हालांकि वो स्पेशल वीडियोस हो सकते हैं अलग से जो आपकी डिमांड पर बनाए जाते हैं, ठीक है ना। तो कुल अभ्यर्थी थे चार लाख दस हज़ार, मोस्ट प्रोबेबल हैं, एग्जैक्ट जो सिचुएशन है चार लाख तेरह हज़ार अभ्यर्थी हैं, ठीक है ना। ये आपकी ग्राउंड रिपोर्ट सबसे इंपॉर्टेंट है। और मैंने जो बताया था लगभग आपके चौरासी हज़ार के आसपास अभ्यर्थी पास होंगे। किस पर? सरकार के तय मानक पर नब्बे सत्तानवे। हलवा तो था नहीं पेपर, और ये मानक छोटा मोटा मानक तो है नहीं। अगर छोटा मोटा मानक होता तो भर्ती तेरह चौदह पंद्रह महीनों से कोर्ट का चरण पे नहीं बैठी रहती, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ चुके होंगे आप सभी। देखिए, जो बात करूँगा लॉजिकली बात करूँगा और एग्जैक्ट चीज़ें बात करूँगा। और फिर इसके बाद आपका जो संशोधित उत्तर कुंजी आ जाएगा, तो एग्जैक्ट जो सिचुएशन है ये नब्बे हज़ार लोग इसके आसपास लोग आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं ये फिगर नब्बे हज़ार पर ही सारी क्रियाकलाप करूँगा, ठीक है ना। अब आइए बातचीत स्टार्ट करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। रिजर्वेशन का जो आप मानक जानते हैं, सीट का जो डिवीज़न होता है लगभग पचास परसेंट you are category और लगभग सत्ताईस परसेंट ओ बी सी कैटेगरी और लगभग तेईस परसेंट के आसपास एस सी एस टी, और इसी में थोड़ा सा आपका कटौती करके स्पेशल कैटेगरी का भी रहता है, जैसा आप सभी जानते हैं रिजर्वेशन सिस्टम जो सीटों का डिवीज़न होता है। तो टोटल चार लाख तेरह हज़ार मानक, हमने जो मानक के हिसाब से जो कैटेगरी में ओवरऑल कैंडिडेट जो पास होना है वो लगभग नब्बे हज़ार के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। तो Home district पर क्या सेफगुणांक रहेगा, इसकी चर्चा हमको करनी है। तो लगभग जो सीटें हैं उनहत्तर हज़ार की, उसका डिवीज़न कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल सकता है कि उनहत्तर हज़ार सीटों में लगभग आपके चौंतीस हज़ार पाँच सौ सीटें you are category की, अट्ठारह हज़ार छः सौ तीस सीटें ओ बी सी कैटेगरी की और एस सी एस टी की पंद्रह हज़ार आठ सौ सत्तर सीटें। तो ये टोटल आपका उनहत्तर हज़ार सीटें हैं। अब ये सीटें तो हैं, ठीक है, आपको पता है। इन सीटों के इतर जो इम्पोर्टेंट चीज़ हमको पता होनी चाहिए वो क्या है, जो आपको Home district प्राप्त करने में लगभग ये तीन चीज़ें आपकी रहेंगी। और एज ऑब्वियस चौथी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो पहले नंबर पर होनी चाहिए, क्या? Number of seats for particular district. सीटों को अगर आप नज़रअंदाज करते हैं तो कहीं ना कहीं आप बहुत बड़ी भूल करेंगे कि इस पार्टिकुलर ज़िले में सीट है, मान लीजिए सौ सीट है और आप सोचेंगे कि हमको मिल जाए और गुणांक भी आपका कम है, तो नहीं हो सकता है। इसके भी अभी मैं बताऊंगा दो आपको ऐसी, मैं खुद जो मैंने एक्सपीरियंस की है, एक्सपीरियंस जो मुझे मिले हैं उनका आपको बताऊंगा। तो गृह जिले के लिए निम्न आपके घटकों को ध्यान में रखा जाएगा। सबसे पहले नंबर पे सीट आपका, फिर गुड एकेडमिक स्कोर बहुत इंपॉर्टेंट है, good marks in super TT और प्रेफरेंस ऑफ कैंडिडेट। ये ये भी जैसे सीटें आपकी इफेक्ट करती हैं ना, वैसे आपकी प्रेफरेंस जो कैंडिडेट की होती है ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट करती है उनको Home district प्राप्त करने में।
बहुत ढेर सारे कैलकुलेशंस पर नहीं जाएंगे हम लोग, सीधा सीधा और सटीक चीज़ें पहुंचाएंगे ताकि सभी अभ्यर्थियों को समझ में आ जाए। तो सबसे इंपॉर्टेंट किंग मेकर के रोल में क्या रहेगा, सीट और प्रेफरेंस ऑफ कैंडिडेट। फिर उसके बाद जो चीज़ें आपकी देखी जाएंगी वो आपका गुड एकेडमिक स्कोर और मार्क्स, यानी कि ओवरऑल आपका गुणांक, ये देखा जाएगा। ठीक है, अब इसी पर मैं चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पूर्व मैं बता दूं एक चीज़ कि एक हमारे मित्र थे, सीनियर थे, वो वाराणसी ज़िले को एज अ गृह जनपद प्राप्त करना चाहते थे। बहुत ध्यान से समझिएगा, इसी में आपको बहुत ढेर सारे आंसर्स मिल जाएंगे। ठीक है, वो आते थे ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत और उनका ओवरऑल गुणांक जो था, ध्यान समझिएगा, उनका ओवरऑल गुणांक था सत्तर, ओबीसी वाराणसी और एकेडमिक सत्तर। ठीक है, अब हुआ क्या कि पिछली भर्ती का अगर मैं बताऊं तो पिछली भर्ती में इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन लोग पहली बार में सफल किए गए। तो जब नंबर ऑफ सीट्स का डिवीज़न हुआ, हालांकि वाराणसी के लिए लगभग नौ सौ अस्सी के आसपास सीटें आई थी, लेकिन जब नंबर ऑफ सीट्स का डिवीज़न हुआ तो वाराणसी के खाते में सिर्फ और सिर्फ दो सौ सीटें आई। बहुत ध्यान से समझिएगा ये सारी चीज़ें। इन दो सौ सीटों, अब यहाँ पर मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि नौ सौ अस्सी सीटें के सापेक्ष ना, दो सौ सीटों के सापेक्ष इनका ये सत्तर गुणांक कम पड़ गया और इनको वाराणसी जिला नहीं मिला। अब आप बोलेंगे कि इतना अच्छा एकेडमिक स्कोर है सर, ओवरऑल स्कोर है, तो क्यों नहीं मिल पाया? तो मिला कहाँ? तो मिला उनको वाराणसी छोड़ के सेकंड नंबर ऑफ प्रेफरेंस उन्होंने जौनपुर दिया था, एकदम बॉर्डर पे, वाराणसी जौनपुर एकदम आसपास में, वाराणसी मिर्ज़ापुर चंदौली, इधर ये सब चारों तरफ से, इलाहाबाद, ये सारे चारों तरफ से हैं, तो उनको मिल गया जौनपुर। अब ये मैं मेरा बताने का तात्पर्य एक ही था कि एकेडमिक स्कोर आपका ठीक है, देखिए इनका सत्तर है एकेडमिक स्कोर, लेकिन नंबर ऑफ सीट्स पर इनकी जो है वरीयता सेकंड नंबर पर चली गई और उनको सेकंड नंबर का डिस्ट्रिक्ट अलॉट हुआ। तो ये मैं क्या बताना चाह रहा था कि आपकी नंबर ऑफ सीट्स बहुत मायने रखती हैं, ठीक है ना। अब आ जाते हैं कुछ कैलकुलेशंस भी देख लेते हैं। तो कैलकुलेशन देखिए, गुड एकेडमिक स्कोर हम कब कहेंगे? गुड एकेडमिक स्कोर हम तब कहेंगे जिनका एकेडमिक स्कोर ओवरऑल अट्ठाईस या उससे ज़्यादा हो। अट्ठाईस प्लस मैं बोल रहा हूँ, अट्ठाईस से बत्तीस के बीच में जिसका है तो वो बेहतरीन है, बत्तीस के ऊपर जा रहा है तो वो कहीं ना कहीं उसको पुल अप कर दे रहा है, यानी उस भर्ती का अगर बत्तीस के ऊपर एकेडमिक है तो वो पुल अप कर दे रहा है, और बत्तीस के ऊपर एकेडमिक आपके रेयरेस्ट ऑफ रेयर लोगों के अंतर्गत आने लगती है, जिनका बहुत अच्छा हाई स्कूल से लेकर ही वो बहुत अच्छा करते आए हैं। और मैक्सिमम जो ये चांसेस होते हैं अधिकतर बीटीसी के अभ्यर्थी का एकेडमिक स्कोर होता है। जो एग्जैक्ट चीज़ है आपको बता रहा हूँ मैं, जो डीएलएड के अभ्यर्थी होंगे, बीटीसी के अभ्यर्थी होंगे, they have a good academic score, exact है। तो अगर मैं एवरेज भी बात करूँ ठीक ठाक, तो अगर आपने हाई स्कूल इंटर, ग्रेजुएशन और बीएड किया है या बीटीसी किया है, अगर आपका एकेडमिक स्कोर सत्तर प्लस है, मान के चलिएगा एवरेज सत्तर से अस्सी के बीच में भी है, तो आप एक एवरेज या एक गुड एकेडमिक स्कोरर माने जाएंगे। ठीक है, तो ये एनालाइज कर लीजिएगा जो मैंने बताया। दूसरे पे आते हैं, गुड आपका सुपर टेट में मार्क्स कितने हैं, तो good marks in super TT. अगर आपका मार्क्स 105 प्लस आ रहा है तो आप बेहतरीन बेहतरीन माने जाएंगे, बहुत एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मान रहे हैं। देखिए 105 ही नंबर है, लेकिन किसके साथ है, प्लस एकेडमिक अच्छा वाला। ठीक है, मैं अभी बात करूंगा बहुत अच्छे से, एकदम आराम से बात करूंगा, एक एक पॉइंट को आपके सॉर्ट आउट करूंगा। तो मैंने देखिए बहुत पूरी लिस्ट बना रखी है। अगर आप मिनिमम सत्तानवे number as a pin pointed हैं तो अगर मैं उसका देखूं तो सिक्सटी परसेंट ओवरऑल निकाला जाता है तो अड़तीस दशमलव आठ आपका आता है। सौ नंबर है आपके तो चालीस, एक सौ पाँच हैं तो बयालीस और एक सौ दस हैं तो चौवालीस, इस हिसाब से दो दो आपके डिजिट पाँच अंकों पर बढ़ती जाती है। ठीक है, तो एक सौ बीस है आपका तो अड़तालीस और इससे ऊपर भी है तो आप पचास पचास आपका सिक्सटी में से नंबर आ जाता है सुपर टेट का सिक्सटी परसेंट जो रहता है। तो इन दोनों को ऐड करने के बाद आपका गुणांक बनता है। ठीक है, ये इतना आपको समझ में आ गया होगा। तो मित्रों academic plus super TT marks इस प्रकार से आपका ऐड हो जाएगा। एकेडमिक आप इधर रखिए, इधर सुपर टीटी के अपने अंकों को रखते जाइए और ये क्रमवार सूचना आपकी बनती जाएगी। तो इन्हीं के आधार पर अब दूसरी बात अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ, डायरेक्ट मैं आप पहले बता देता हूँ कि क्या एकेडमिक स्कोर रहने वाला है कैटेगरी वाइज, यानी कि U R, O B C, S C, S T, P H, freedom fighter और एक्स सर्विसमैन की क्या रहने वाली है, एग्जैक्ट चीज़ें आपके समक्ष हैं। तो संभावित गृह जिला जो सेफ गुणांक होने वाला है ये you are category के लिए लगभग अगर आपका ओवरऑल गुणांक बहत्तर से लेके पचहत्तर के बीच में है तो आप अपने गृह जनपद के लिए बिल्कुल योग्य हैं और आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका गृह जनपद मिल जाएगा। ये मैं गृह जनपद की बात कर रहा हूँ, पूरे पचहत्तर ज़िले की मैं अभी इसके बाद वीडियो आएगी आपकी आने वाले समय में, उस पर भी कार्य चल रहा है। इस you are category में आपके ओबीसी वाले भी जिनका गुणांक रहेगा वो भी आएंगे, शिक्षा मित्र भी आएंगे, तो कहीं ना कहीं ये मेरिट आपकी गृह जनपद के लिए हाई रहने की। ओबीसी की अगर बात करूं सेफ गुणांकों की, तो अगर आप ओबीसी के अंतर्गत आएंगे तो आपका अगर गुणांक अट्ठा अड़सठ से लेके इकहत्तर के बीच में रहेगा। मैं इसके लिए एग्जैक्ट चीज़ें क्यों नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि अलग-अलग ज़िले अलग-अलग तरीके के सीट्स होंगी, अलग-अलग प्रकार के प्रेफरेंस ऑर्डर होंगे और अलग-अलग एकेडमिक स्कोरर लोग होंगे, तो इसीलिए ये आपको ऐसी सिचुएशन देखने को मिल रही है।
बात करें एससी और पीएच के, मैं मैं हमेशा एक साथ बात करता हूँ। तो अगर आप एससी हैं या पीएच हैं तो चौंसठ से लेकर सड़सठ के बीच में अगर आपका एकेडमिक स्कोर ओवरऑल है, गुणांक आपका है, माफ़ करिएगा एकेडमिक में मैं बार बार बोल रहा हूँ, ओवरऑल गुणांक आपका है, तो आप अपने गृह जनपद के लिए बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट बोल रहा हूँ। और ये एकदम एग्जैक्ट सिचुएशन है, इसमें पॉइंट वन परसेंट भी आपको आ, मेरी तरफ से फॉल्ट नहीं देखने को मिलेगा। ये मेरी तरफ से पूरा एकदम एग्जैक्ट एनालिसिस है इतने महीनों का। वहीं बात करता हूँ एसटी मित्रों, तो एसटी मित्रों की आप पुराना कोई रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, सीटें हमेशा खाली रह जाती हैं। तो इनको अपने आप में अगर पास होंगे, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स बहुत कम होते हैं रिस्पेक्टिव ऑर्डर में अगर देखा जाए इनके you are, OBC और एससी के कंपैरिजन में, तो ठीक है ना। और यहीं अगर मैं बात करूँ फ्रीडम फाइटर और एक्स सर्विसमैन की, तो अगर आपका तिरसठ से लेकर छाछठ तक भी एकेडमिक स्कोर है तो आपको गृह जिला मिलने की पूरी संभावना है। अब यहाँ पर कुछ लोगों का प्रश्न आएगा कि सर मैं पीएच हूँ, मेरा एक और अब यहाँ पर जो एक्सपीरियंस बताता है पिछली भर्ती का, पिछली भर्ती का एक्सपीरियंस एक और भी है, पीएच कैटेगरी के एक मित्र थे, तो उनका अगर मैं बात करूँ तो पीएच कैटेगरी में वो जनरल कैंडिडेट थे, ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पर वो पीएच का उनका एकेडमिक स्कोर I think लगभग उनका अड़सठ उड़सठ के आसपास था उनका एकेडमिक स्कोर। तो उनको उनको गृह जिला चाहिए था इलाहाबाद, जिसको हम लोग प्रयागराज बोलते हैं, उनको इलाहाबाद नहीं मिला। सेकंड नंबर पर उन्होंने रखा था प्रतापगढ़, और प्रतापगढ़ उनको मिला और उन्होंने ड्यूटी की पूरे बाकायदे। अब तीन साल का हो गया है और ट्रांसफ़र कराने का पाँच आपका, तो अब उन्होंने ट्रांसफ़र कराकर इलाहाबाद अपना ले लिया गृह जिला। लेकिन उन्होंने ड्यूटी की as a PH candidate होने के बावजूद भी, तो ये बहुत ध्यान से रखिएगा, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, पहली बार आप लोगों के समक्ष एग्जैक्ट डाटा निकल कर आया है। अब यहाँ पर ये मत कहने लीजिएगा अलग अलग कि सर जो पास है वो खास है क्या है, ये है Home district, और Home district के लिए सबसे ज़्यादा मारामारी होती ही है, इस चीज़ को आप समझते होंगे, इसमें बताने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर मारामारी नहीं होती तो उनहत्तर हज़ार भर्ती में अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाले अभ्यर्थी नहीं बैठते, ये आप समझ सकते हैं ना। दूसरी बात, वरीयता क्रम की ट्रिक क्या है? वरीयता क्रम की ट्रिक यही है कि आप अगर अपने गुणांक को उस योग्य मानते हैं कि एग्जैक्ट सिचुएशन में, ओवरऑल अगर मैं कहूँ, मैं अगर बताऊँ Home district के लिए जिनका भी ओवरऑल ओवरऑल इस कैटेगरी के अंदर बिलोंग करता है, और जनरल you are और ओबीसी की भी बोल दूँ तो सेवेंटी या सेवेंटी प्लस के आसपास भी आपका है, तो आप अपने आप को मान सकते हैं कि हाँ Home district के लिए मैं एलिजिबल हूँ। लेकिन जो एग्जैक्ट सिचुएशन है वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर हर अभ्यर्थी तक पहुंचाइए, क्योंकि बारह तेरह महीनों से लगातार कमेंट जो आ रहे थे इस एक वीडियो से I hope कि सबके मन की शांति हो जाए, उनके प्रश्न के उत्तर मिल जाएं इस एक वीडियो से। बाकी पूरे पचहत्तर जिलों में कहीं ना कहीं हो जाएगा सिलेक्शन, उसके लिए वीडियोस आपके लिए तैयार हो रही हैं पूरी लगातार शिद्दत से, वो आपको जल्द मिल जाएगी। तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए मित्रों। Thank you so much.